Hello good morning friends, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं हरबीर सिंह, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल Study 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीजें जेन्युइन मिलेंगी। तो आज मैं आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट खबरें लेकर आया हूं और ये स्पेशली DSSSB से जुड़ी हुई खबर है और ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो साथियों, बता देना चाहता हूं कि हाई कोर्ट ने दिल्ली सरकार को फटकार लगाई है, उसका रीजन क्या है वो भी आप देख सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि स्पेशल एजुकेटर्स वाला जो एग्जाम हुआ था DSSSB एमसीडी के अंडर, तो उस पर बहुत सारे केस चले हुए हैं। लगभग 17 केसेस के अराउंड बताया जा रहा है कि इतने केस चले हुए हैं। तो उनमें से एक केस ये भी था कि आयु सीमा में छूट चाहिए। जैसा कि आप जानते हैं कि स्पेशल वालों को, जो गर्ल्स हैं उनको आयु सीमा में छूट दे रखी है। तो अब मेल कैंडिडेट्स हैं, उन्होंने केस किया है कि हमें भी छूट चाहिए, अगर गर्ल्स को छूट दे रखी है तो हमें भी छूट मिलनी चाहिए। तो साथियों, ये केस था। इसके बाद जो ये केस है तो दिल्ली सरकार को जवाब देने के लिए कहा गया, मतलब जो बोर्ड है उसके पास ये गया कि भाई क्या आयु सीमा में छूट दी जाए या नहीं दी जाए। लेकिन बोर्ड ने वो जो नोटिस था, लेटर था, जो डिमांड थी कैंडिडेट्स की, वो एलजी साहब को रेफर कर दी। लेकिन एलजी साहब ने लगभग 3 सप्ताह होने के बावजूद भी कोई जवाब नहीं दिया। इसके बाद जो हाई कोर्ट था, हाई कोर्ट ने फटकार लगाई कि इतना डिले क्यों हो रहा है, आपका जो भी डिसीजन है बच्चों को बताओ, आप इतना डिले क्यों कर रहे हैं। इसके बाद हाई कोर्ट ने जल्द ही जवाब मांगा है और दिल्ली सरकार को फटकार लगाई है कि आप इतना डिले क्यों करते हैं, आप जवाब दीजिए, और इतना टाइम क्या था, आपको जल्दी जवाब देना था। तो साथियों, जैसा कि आप जानते हैं DSSSB का ढुलमुल रवैया जारी रहता है, वो किसी भी फील्ड में आप देख सकते हैं। गवर्नमेंट को DSSSB के बारे में कुछ सोचना चाहिए। अगर वहां पे एम्प्लॉइज कम है तो एम्प्लॉइज वहां पे ज्यादा होने चाहिए, जिससे कैंडिडेट्स को बहुत नुकसान झेलना पड़ता है। तो कैंडिडेट्स के साथ जो ये नुकसान होता है बहुत गलत है। कोई भी कैंडिडेट्स वैकेंसी को लेके कई कई साल तक घूमता रहता है। जैसा कि आप देखते आ रहे हैं, अभी कुछ नए मामले सामने आए थे, कुछ कमेंट्स आए थे, उसमें क्या था, 2012-13 के फॉर्म भरे हुए अभी तक उनका एग्जाम नहीं हुआ।
तो वो डिमांड कर रहे हैं कि कब एग्जाम होगा। अब आप समझ सकते हैं इतने साल बाद अगर एग्जाम होगा तो उन्होंने उस टाइम प्रिपरेशन की होगी, तो अब क्या कर सकते हैं वो। तो साथियों ये सारी चीजें राजधानी के अंदर मुझे नहीं लगता कि सही है। बाकी आप अपनी राय जरूर दें कि क्या ये DSSSB का जो ये ढुलमुल रवैया है ये सही है या गलत है। तो साथियों good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।